अब हम बात करते हैं मानो विकास की भई पूछ लिया जाए कि मानो विकास का अर्थ क्या है तो हम क्या कहेंगे तो मानो विकास का अर्थ होता है कि मानो की मानो का संपूर्ण विकास से हैं मानो विकास का अर्थ मानो की संपूर्ण विकास संपूर्ण विकास से हम क्या कहेंग फिर उसका आर्थी किस्तर पर या समाजी किस्तर पर राजनेती किस्तर पर और स्वतंत्रता जो हम बात करते हैं कि फ्रीडम है ना तो स्वतंत्रता के साथ ही सिक्षा स्वास्त है और जो भी अन्य औसर उसे मिलते हैं सभी औसरों की में समानता समानता के आधार पर उसे स्वतं जाता है तो हम उसे क्या कहते हैं मानव विकास या हम कहते हैं कि मानव का संपूर्ण विकास हो रहा है हर छेत्र में आर्थिक छेत्र में भी आर्थव्यवस्था जो है वो विकास कर रही है राजनेतिक छेत्र में भी विश्व इस्तर पर उस देश की एक प्रभुसत्ता उस economy के development होने के लिए जितनी आधुनिक्तम तकनीकें जो हैं वो वहाँ पर प्रयोग की जा रही हैं और वो तब प्रयोग की जाएंगी जब उस देश का जो नागरिक है वो खुद ही एक उननशील प्राध्योगी की से लैश होगा हम कह सकते हैं कि ये सारी जानकारियां सभी बातों का ज्यान जो है वो उसे होगा तभी तो वो अपने देश को इस विकास की तरफ अग्रसर कर सकता है क्योंकि हम जब भी सभी संसाधनों की बात करते हैं तो उसमें सबसे महत्यपूर्ण संसाधन जो है वो कौन है मनुष्य स्वयम है मानों खुद है जो कि अन्य सभी स संसाधनों का विकास करता है या उसे अपने उपयोग के लायक बनाता है तो सरवाधिक महत्योंपूर्ण сंसाधन तो मनुश्य ही है तो मनुश्य का जब समुचित विकास होगा और हर चेत्र में विकास होगा तब ही हम उसे मानो विकास कहेंगे, हाँ एक दूसरी कि जब मानो विकास हो रहा है तो हम कह रहे हैं कि मानो विकास का मतलब ए यह सभी छेत्र में उसका विकास ही होगा लेकिन साथ ही साथ सार्थक जीवन होना चाहिए यह जह वह कि उसके जीवन प्रत्याशा बढ़ गई वह अँ सौ साल तक और आदमी जी रहा है, है न, हम कह रहे हैं कि इस देश की जो जीवन प्रत्याशा है वो 8 की उम्ड है, तो जल्दा जीवन या लंबी आयू, जीवन जीने से उसका तात पर ये बिल्कुल नहीं है सार्थक जीवन का, सार्थक जीवन का मतलब होता है कि आहां आपके जीवन का एक उद्देश होना चाहिए, उद्देश पूर्ण जीवन जीने को ही हम क्या कहते हैं, सार्थक जीवन, तो मानो विकास का अर्थ होता है कि मानो का संपूर्ण विकास से है, मानो विकास का अर्थ, मानो की संपूर्ण विकास, संपूर्ण विकास से हम क्या कहेंगे, फिर उसका सभी ऑसरों की समानता समानता के आधार पर उसे वतनतता मिले इस आधार पर जब चेंज आता है तो हम उसे क्या कहते हैं मानौ विकास या हम कहते हैं कि मानौ का संपूर्ण विकास हो रहा है हर छेत्र में आर्थिक छेत्र में भी आर्थव्यवस्था जो है वो विकास कर रही है राजनेतिक छेत्र में भी विश्व इस्तर पर उस देश की एक प्रभुसत्ता स्थापित हो गई है ना वहां पर और किसाद्हार पर कहेंगे कि एकोनोमी तो है ही उस को डेवलप्मेंट होने के लिए जितनी आधुनिक्तम तक्नीके जो है वह वहां पर प्रयोग की जा रही है और वो तब प्रयोग की जाएंगी जब उस देश का जो नागरिक है वो खुद ही एक उननशील प्राध्योगी की से लैश होगा, हम कह सकते हैं कि यह सारी जानकारियां, सभी बातों का ज्यान जो है, वो उसे होगा, तभी तो वो अपने देश को इस विकास की तरफ अग्रसर कर सकता है, क्योंकि हम जब भी सभी संसाधनों की बात करते हैं, तो में सबसे महत्यपूर्ण संसाधन जो है वो कौन है मनुष्य स्वयम है मानों खुद है जो कि अन्य सभी संसाधनों का विकास करता है या उसे अपने उपियोग के लायक बनाता है तो सरवाधिक महत्यपूर्ण संसाधन तो मनुष्य ही है तो मनुष्य का जब समुचित विकास होगा एक दूसरी चीज और है कि जब मानो विकास हो रहा है तो हम कह रहे हैं कि मानो विकास का मतलब है यह सभी छेतर में तो उसका विकास ही होगा लेकिन साथ ही साथ सार्थक जीवन होना चाहिए, यह नहीं भई कि उसके जीवन प्रत्याशा बढ़ गई, सौ साल तक कोई आदमी जी रहा है, है ना, हम कह रहे हैं कि इस देश की जीवन प्रत्याशा है, वो असी की उम्र है, तो जादा जीवन यह लंबी आयू, जीवन जीने से उसका तात पर यह बिल् जीवन और यह हम इस पिक्चर से आप समझ सकते हैं, यहां दो पिक्चर आपको नजर आ रहे होंगे, एक व्यक्ति जो है, वो बेचारा सा बैठा हुआ है, और कह रहा है कि भई, कल का क्या है, हमें तो पता नहीं, आज जैसे जी रहे हैं, वैसे जी ले रहे हैं, पता नहीं कल क्या होगा, कल रहेंगे या नहीं रहेंगे, इस व्यक्ति के जीवन का कोई उदेश जो है, वो नजर नहीं आ रहा है, लेकिन यहीं दूसरे पिक्चर में आप देख रहे हैं, कि एक लड़की है, और वो कह रही है कि मैं आगे पढ़ना चाहा रही हूं, बढ़ना चाहा मतलब वो अभी तो फिल्हाल हम देख रहे हैं कि वो डॉक्टर बनने की उसकी इक्षा है, मैं डॉक्टर बनना चाहा रही हूं और डॉक्टर बनके मैं देश के लोगों की जो है चिकित्सा सुविधा जो है उसमें उसकी बढ़ोतरी करना चाहा रही हूं, अपने ज्यान मे तो हर व्यक्ति तक पहुंच तक मैं उसको पॉसिबल कर पाऊं, तो इसके जीवन का एक उदेश है, वही हम एक और पिक्चर में देख रहे हैं, एक बच्चा कह रहा है कि मैं सैनिक बनना चाह रहा हूं और सैनिक बनके मैं देश की सेवा करना चाहता हूं, देश के लिए तो यही इस पिक्चर से ही हम समझ सकते हैं कि एक के जीवन का कोई उदेश नहीं है भले ही वो इस सोच के सहारे 90 साल तक जिये लेकिन मतलब ही नहीं है क्योंकि उसके जीवन का आगे कुछ करने का कोई लक्ष कोई उदेश नहीं है लेकिन यहीं पर हम देख रहे हैं कि और दो अपने देश के लिए कार्य करना हैं तो मानव विकास में हम देखते हैं कि यह सारी स्वतंत्रता हैं स्वतंत्रता मतलब आउसरों की समान रूप से चाहे लिंग के आधार पर हो जाती के आधार पर हो किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाए सभी को समान आउसर मिलने की स्वतंतरता हो उनका आर्थिक विकास हो सामाजिक विकास हो राजनेतिक विकास हो और साथ ही साथ ये जीवन जीने की जब उनको स्वतंतरता मिल रही है तो उनके जीवन जीने का एक सार्थक जीवन वो जीए या उनके जीवन का एक उदेश हो उदेश पून जीवन जीए तभी हम सही अर्थों में मानविकास कह सकते हैं अब हम देखते हैं ये मानविकास की संकल्पना कब से आई तो मानविकास की जो संकल्पना है लगभग हम बात करते हैं 1980 और 1990 के दशक के पहले जो मानविकास था या human development की जब बात की जाती थी तो उसका ताद पर ये होता था कि अर्थ व्यवस्था का विस्तार किसी भी राश्ट्रिय देश का उस देश की अर्थ व्यवस्था जितनी फैली होगी जितनी बढ़ी होगी वहां माननों विकास उतना ही अधिक होगा लेकिन भाई फिर धीरे ये इस चीज को बदलने की आवशक्ता महसूस की जाने लगी कि भाई सिर्फ अर्थविवस्था में बदलाओ या अर्थविवस्था के बड़ा होने से ही हम मानव विकास नहीं कह सकते हमें इसमें सकारात्मक परिवर्तन के साथ गुडात्मक चेंज या गुडात्मक परिवर्तन की बात की गई या यह विचार किया गया कि जब तक किसी देश की अर्थविवस्था या उस देश में राष्ट में गुडात्मक परिवर्तन नहीं आता तब तक हम उसे मानव विका विकास नहीं कह सकते हिपा। तो हम जब गुरात्मगपरिवर्तन की बात कर रहे हैं तो क्या होगा। तो उस गुडात्मग पक्ष हम यह कहें कि विकास का कुछ यह कि मुखlesia केंद्र बिंदू है या उसके दूसरे पक्ष की हम बात करें तो तीन जो आपको दिख रहे हैं पहला सिक्षा, दूसरा स्वास्थ है और तीसरा है क्रह शक्ति इन तीन बातों के आधार पर ही हम कह सकते हैं कि मानव विकास वहां किस अवस्था में हैं या उसका मैजरमेंट कर सकते हैं तो ज्ञान प्राप्त कर पाना मतलब किसी देश में हम कहा रहे हैं जनसंख्या तो अभी हमने बात की थी न कि भई बढ़ रही है लगातार ग्रोथ हो रहा है व्रिद्धी हो रही है लेकिन वहां पर लोगों को वहां के नागरिकों को सिक्षा जो है वो नहीं मिल पा रही है तो हम कैसे कहेंगे कि उस देश का विकास जो है, वो हो रहा है, है ना, गरीबी बढ़ रही है, गरीबी के कारण लोग कह रहे हैं कि भई चलो पांच साल का या आठ साल का बच्चा हुआ, तो पढ़ने में तो कुछ रखा नहीं है, चलो हमारे साथ काम करने और मजदूरी करन के लिए जो पैरेंट्स है माता पिता हैं वो अपने पास ले गए कि बही चलो पैसे की कुछ तो आवक होगी आयका कुछ तो सोर्स होगा तो उनके पढ़ने में रुकावट आ गई आप कई बार बाजार जाते होंगे सबजी लेने के लिए तो सबजी लेने जब जाते होंगे आप तो देखते होंगे कि अपने माता या पिता के साथ एक कुछ छोटे बच्चे या हम कहें कि 10-15 साल का बच्चा भी वहां जो है वो स इस गरीबी से मजबूर होकर वो काम करने के लिए मजबूर हो गया है वो इसकूल जाने की उनकी इक्षा तो है सिक्षा प्राप्त करने की इक्षा तो है उनकी लेकिन वो सिक्षा प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वो गरीबी जो है वो कारी करने के लिए उनको कि भाई, जितनी हम कह सकते हैं कि जिस देष राष्टर में स्वास्ता स्विधाओं का जितना विकास होगा, अब एक बात हम करते हैं कि कोई इंसान, कोई व्यक्ति जो है, वो बीमारी से जूज रहा है, हां, तो हम चाह तो रहें कि उसका इलाज कराएं, उसका ट्रीटमेंट क अद्दधर कोई विकल्प नहीं है कियोंकि गरीबी है। उनके पास इलाज कराने के लिए एपैसे नहीं है. उनके पास कोई विकल्प नहीं है। मतलब वह मजबूर है कि उनके इस्थान पर जो सरकारी चिकिटसालय होगा, वहाँ जितनी चिकित सा सुवीधा मिल पा रही है वो उत्ते में ही उनको संतोष करना पड़ेगा क्योंकि वो बाहर जाकर और जो आधुनिक फैसिलिटी या ट्रिट्मेंट की जो आधुनिक विवस्था होगी वहाँ पर वो नहीं पहुच पा रहे हैं क्योंकि उनके पास क्र विकल्प नहीं है दूसरा कोई विकल्प नहीं है एक शिक्षा प्राप्त करने वाले बालक के पास की वो काम करें क्योंकि पैसे नहीं है क्रेश शक्ती नहीं है वो किसी और उच्छ शिक्षा प्राप्त करने के लिए बाहर नहीं जा सकते या अपनी ही स्थान पर वो उच् क्योंकि विकल्प नहीं है उनके पास वहीं दूसरे जगह हम देख रहे हैं कि इलाज कराने की इक्षा शक्ति तो है पूरी इक्षा शक्ति है हम चाह रहे हैं कि हमारा जो संबंधी है वो ठीक हो जाए लेकिन हमारे पास विकल्प नहीं है और विकल्प इसली नहीं है क्योंकि कि हमारी क्रेश शक्ति उतनी नहीं है कि हम उस इलाज में पैसे जो है वो खर्च कर पाएं तो यह जो तीन विकास के हम रवस्था या उस देश में राष्ट में गुडात्मक परिवर्तन नहीं आता तब तक हम उसे मानव विकास नहीं कह सकते तो अब हम जब गुडात्मक परिवर्तन की बात कर रहे हैं तो क्या होगा तो उस गुडात्मक पक्ष के या हम कहें कि विकास के जो कुछ मुखे केंद्र बिंदू हैं वो कौन-कौन से होंगे कि साधार पर हम कहेंगे कि उसमें गुणात्मक परिवर्तन हो रहा है या उसका हम मापन कैसे करेंगे कि साधार पर कहेंगे कि वहां मानौ विकास हो रहा है तो इस मानौ विकास के जो केंद्र बिंदू है या उसके दूस तीसरा स्वास थे और तीसरा है क्रहशक्ति इन तीन बातों के आधार पर ही हम कह सकते हैं कि मानव विकास वहां किस अवस्था में हैं या उसका मैजरमेंट कर सकते हैं शिक्षा तो ज्यान प्राप्ट कर पाना मतलब किसी देश में हम कह रहे हैं जनसंख्या तो अभी हमने बात की थी ना कि भई बढ़ रही है लगातार ग्रोथ हो रहा है व्रिधी हो रही है लेकिन वहां पर लोगों को वहां के नागरिकों को सिक्षा जो है वो नहीं मिल पा र बढ़ रहा है है ना गरीबी बढ़ रही है गरीबी के कारण लोग कह रहे हैं कि भई चलो पांस साल का या आट साल का बच्चा हुआ तो पढ़ने में तो कुछ रखा नहीं है चलो हमारे साथ काम करने और मजदूरी करने के लिए जो पैरेंट्स है माता-पिता है वो अपन सबजी लेने के लिए तो सबजी लेने जब जाते हुँगे आप तो देखते होंगे कि अपने माता या पिता के साथ एक कुछ छोटे बच्चे यह हम कहें कि दस-पंद्रा साल का बच्चा भी वहा जो है वो सबजी बेजने के लिए बठा हुआ है तो क्यो ठीह मतलब उनके पास पैसे नहीं है, इंकम नहीं है, गरीबी है और उस गरीबी से मजबूर होकर वो काम करने के लिए मजबूर हो गए हैं, वो स्कूल जाने की उनकी इक्षा तो है, शिक्षा प्राप्त करने की इक्षा तो है उनकी, लेकिन वो सिक्षा प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, क्यो रहत्त पूर्न केंद्र बिंदु है मानो विकास का, कि जितनी हम कह सकते हैं कि जिस देश रिया रास्ट्र में स्वास्त स्विधाओं का जितना विकास होगा, अब एक बात हम करते हैं कि कोई इनसान, कोई व्यक्ति जो है वो बीमारी से जूज रहा है, हाँ, तो हम चाहतो रह ऐसका ट्रिटमेंट कराएं वो पुरी तरह से ठीक हो जाएं, लेकिन पैसे ही नहीं है, तो तीस्रा आपका है क्रेश शक्ति, तो क्रेशक्ती नहीं है क्योंकि गरीबी है उनके पास इलाज कराने के लिए पैसे नहीं है उनके पास कोई विकल्प नहीं है मतलब वो मजबूर है कि उनके स्थान पर जो सरकारी चिकित सालय होगा वहाँ जितनी चिकित सा सुवीधा मिल पारी है वो उत्ते में ही उनको संतोष करना पड़ेगा क्योंकि वो बाहर जाकर और जो आधुनिक फैसिलिटि या attributes की जो आधुनिक विवस्था होगी वहाँ पर वो नहीं पहुच पा रहे हैं क्योंकि उनके पास क्रै शक्ति नहीं है इलाज करने के लिए स्था तो इक्षा तो है इक्षा शक्ति तो है इलाज कराने की या हम कहें सिख्षा प्राप्त करने के लिए लेकिन उनके पास विकल्प नहीं है दूसरा कोई विकल्प नहीं है एक सिख्षा प्राप्त करने वाले बालक के पास की वो काम करे क्योंकि पैसे नहीं है क्रे शक्ति नही तो और कोई विकलप नहीं बसता, तो या तो अपने माबाप के साथ मजदूरी का कारिक कर रहे है साब चूटा पॉलश कर रहे हैं, या सबजी बेच रहे हैं, क्योंकि विकलप नहीं है उनके पास, वहीं दूसरे ुशिव जगा इलाज कराने की इक्षा शक्ती तो है पूरी इक्षा शक्ती है हम चाह रहे हैं कि हमारा जो संबंधी है वो ठीक हो जाए लेकिन हमारे पास विकल्प नहीं है और विकल्प इसली नहीं है क्योंकि हमारी क्रेश शक्ती उतनी नहीं है कि हम उस इलाज में पैसे जो है वो खर्च कर पाएं तो ये जो तीन विकास के हम कर दो ये जोचा सकतव C